दोस्तों, यदि बात करें घंटियों की तो घंटियों का इतिहास बहुत पुराना है। अपने अपने काल में राजा महाराजाओं ने बड़े बड़े घंटियों का निर्माण करवाया है। दोस्तों, यह है विश्व की सबसे बड़ी घंटी बेल ऑफ लक, जो कि चाइना में स्थापित है। ऐसी घंटियां जो वर्तमान में चालू हालत में उनमें यह विश्व की सबसे बड़ी घंटी थी। जो स्क्रीन पे आपको दिखाई पड़ रही है, ये है दो लाख किलो से भी ज़्यादा वजन वाली जार बेल, जो कि रसिया में स्थापित है, लेकिन ये अभी ऑपरेशन में नहीं है, यह कार्यरत नहीं है। जो टुकड़ा इसका दिखाई पड़ रहा है, इसकी का वजन लगभग साढ़े ग्यारह हज़ार किलो से ज़्यादा है। जो Kota में विश्व की सबसे बड़ी घंटी बनाई जा रही है, उसका ये मॉडल आपको स्क्रीन पर दिखाई पड़ रहा होगा। इसे बनाया जा रहा है स्टील मैन ऑफ इंडिया के नाम से मशहूर देवेंद्र कुमार आर्य और कारीगर हरिराम कुंभावत के द्वारा। लगभग सत्तावन हज़ार किलो वजन वाली इस घंटी को Kota में बनाया जा रहा है। चंबल नदी के किनारे जो रिवर फ्रंट बनाया जा रहा है, उस पर इसे लटकाया जाएगा। ज़मीन से लगभग सत्तर फीट ऊंच पर एक प्लेटफॉर्म पर इसे लटकाया जाएगा। यह विश्व की अब तक की सबसे बड़ी घंटी होगी जो सिंगल पीस में कास्टिंग होगी, मतलब इसमें कोई भी जॉइंट नहीं होने वाला है। यदि इसकी बात करें व्यास की, तो साढ़े आठ मीटर से ज़्यादा ये चौड़ी होगी, इसका डायमीटर होगा। और यदि इसकी ऊंचाई की बात करें तो नौ पॉइंट पाँच मीटर, लगभग साढ़े नौ मीटर ये ऊंची होगी। और इसको लटकाने के लिए जो बेल बनाई जाएगी, जो चैन बनाई जाएगी, वो भी जॉइंट लेस होगी, मतलब उसमें भी कहीं भी जॉइंट नहीं होगा। तो इस तरह से विश्व का ये आठवां अजूबा Kota में चंबल नदी के किनारे पर बन रहे रिवर फ्रंट पर बनाया जाएगा और ये अपने आप में एक विश्व कीर्तिमान होगा। इस घंटी के निर्माण के लिए फाइबर और ग्रीन सिलिका सैंड के जो फॉर्म वर्क हैं, जो सांचे हैं, उनका इस्तेमाल किया जाएगा। सबसे पहले मेटल को गर्म किया जाएगा, फिर उसे ठंडा किया जाएगा। जब यह घंटी बनकर तैयार हो जाएगी और इसे आप बजाएंगे तो रात में इसकी आवाज़ लगभग आठ किलोमीटर दूर तक सुनी जा सकेगी, ऐसा इसे बनाने वालों का दावा है। घंटी फिजिकली बनकर तैयार हो जाएगी, उसके बाद कैसी दिखाई पड़ेगी उसका लाइव वीडियो मैं आपको दिखाऊंगा। तब तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। मिलते हैं एक नए वीडियो में। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कर देना। नमस्कार।